नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel AK Diaries पर, जहां आपको वेरियस Competitive Exams के लिए डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस के थ्रू जो है वो डिटेल में तैयारी करवाई जा रही है। आपको पता है आपके लिए GK, Hindi, English, mathematics, Psychology हर एक सेक्शन की वीडियोस जो हैं वो पड़ी हुई हैं। प्लेलिस्ट में जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, देखिए और उन वीडियोस के साथ नोट्स बनाते रहिए और थॉरली अपनी तैयारी करिए। आपको एक वीडियो में अगर 20 क्वेश्चन करवाए जाते हैं तो 20 क्वेश्चंस में से आपके 50 से 60 क्वेश्चन निकल के आते हैं। तो अकॉर्डिंगली अपनी सपोर्ट, अपनी जो, अ, अपना साथ है बनाए रखें और हम आपके लिए ऐसे ही नई नई वीडियोस लाते रहेंगे। तो आज मैंने एक सबॉर्डिनेट बोर्ड का ही क्वेश्चन पेपर उठाया है। देखिए क्वेश्चन पेपर कहीं का भी हो, आपको मतलब है पढ़ने से। GK सेक्शन हम करेंगे, इसमें जो है आपका पॉलिटी भी आ जाएगा, हिस्ट्री आ जाएगा, इंडियन HP का GK आ जाएगा। इसके अलावा जो है इसमें आपका जो है इकोनॉमिक्स का GK भी आएगा जो आपसे अक्सर पूछा जाता है, प्लस आप जो है कुछ हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चंस को करने की भी हम ट्राई करेंगे। तो ये देखते हैं आपका पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। Total population of HP as per census 2011 is. तो गाइस जितने भी एस्पिरेंट हैं या जित-, जितने भी, अ, आपके गवर्नमेंट जॉब पायनियर हैं जो तैयारी कर रहे हैं, उनको पता है कि एरिया जो है sixty eight sixty four six zero two, sixty eight lakh sixty four thousand six hundred two, ये जो है ये बेसिक क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है total number of municipal corporation in HP is. Guys इसका सही आंसर होगा सी, ऑप्शन नंबर सी। 5 म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन नगर निगम बन गए हैं, पहले सिर्फ 2 होते थे, लेकिन अभी जो रिवाइज नोटिफिकेशन आई है गवर्नमेंट की, जिन्होंने मतलब बहुत सारे आपके, अ, एमएनसी बनाए हैं या फिर आपके जो है वो उन्होंने पंचायतें वगैरह नहीं बनाई हैं, तो आपके जो है अब 5 हो गए हैं। तो आपको कहीं भी क्वेश्चन दिखे, बार बार ये क्वेश्चन जो है आने वाले एग्जाम्स में पूछा जाएगा, तो आपने जो है 5 करना है। आपके HP police exam, JBT entrance हो गया, HP TET वेरियस हो गए, या फिर आपका जो है और बाकी सबॉर्डिनेट बोर्ड के या जितने Competitive Exams होंगे उनके उनमें क्वेश्चन जो है वो पक्का ही पूछा जाएगा, 100% पूछा जाएगा। तो आपने जो है 5 आंसर करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, largest artificial lake in HP. तो गाइस जो आपकी कौन सी है सबसे बड़ी कृत्रिम? Govind Sagar, option number D. Govind Sagar कौन सी नदी पे है? सतलुज नदी पे, सतलुज नदी पे है, ठीक है। इसके ऊपर जो है भाखड़ा, अ, डैम है आपका, और गोविंद सागर लेक की अप्रॉक्सीमेट लेंथ है 88 किलोमीटर और मेनली ये डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में है। गोविंद सागर लेक जो है आपकी मेनली डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, Ravi river originates from which place in HP. Ravi नदी हिमाचल प्रदेश में किस स्थान से निकलती है? तो गाइस ये निकलती है आपकी बड़ा भंगाल से, जो कि आपका कांगड़ा में है। बड़ा भंगाल से रावी नदी निकलती है। बारालाचा दर्रा या तांडी से कौन सी निकलती है? ये निकलती है आपकी चिनाब।
तांडी से, तांडी नामक जगह है बारालाचा दर्रे के पास, तांडी नामक जगह जहां आपकी चंद्रा और भागा दोनों नदियां मिलती हैं। ये क्वेश्चन भी आता है कि चंद्रा और भागा नदियों का संगम स्थल क्या कहलाता है, किस नाम से जाना जाता है, उसको बोलते हैं हम तांडी। उस वहां से आपकी कौन सी नदी निकलती है, चिनाब नदी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which valley is popularly known as valley of gods. तो देवघाटी किसे कहा जाता है, भगवान की घाटी, आपको पता है कुल्लू घाटी को जो है वो आपकी देवघाटी कहा जाता है। इसके अलावा दून वैली, जसवां दून घाटी ऊना में है। जो आपकी कैरदा दून वैली है, जो आपकी क्यारदा दून वैली है, ये जो है इसको पोंटा घाटी भी बोला जाता है। लिख लीजिए, क्यारदा दून वैली को पोंटा घाटी बोला जाता है और सांगला वैली को आपकी क्या बोला जाता है, बसपा घाटी बोला जाता है। सांगला वैली का दूसरा नाम बसपा घाटी है, क्यारदा दून का दूसरा नाम जो है वो आपका पोंटा घाटी है और दून वैली का जसवां दून इसको बोला जाता है, ये ऊना में है। जसवां दून भी जसवां घाटी बोला जाता है। अगला देखते हैं, Shivratri fair commence in Mandi by which ruler. तो आपका जो शिवरात्रि फेयर था वो चलाया गया था आपका अजबर सेन के द्वारा। मंडी के रूलर थे अजबर सेन, इन्होंने शिवरात्रि फेयर को शुरू किया था। अगला देखते हैं, Mahmud Ghaznavi plundered the Kangra fort in which year. Mahmud Ghaznavi ने कांगड़ा फोर्ट किस वर्ष लूटा? इन्होंने लूटा था 1009 एडी में, जहां इन, इसने जो है वो ब्रजेश्वरी टेम्पल जो है, जो कांगड़ा का ब्रजेश्वरी टेम्पल है, उसको उसमें भारी लूटपाट की थी, ठीक है। तो 1009 एडी आपने जो है वो याद रखना है। अगला देखते हैं, Ardhanarishvara temple is located at which place in HP. तो आपका जो अर्धनारीश्वर टेम्पल है, अर्धनारीश्वर मंदिर, वो है आपका मंडी में, ठीक है। और अर्धनारीश्वर मंदिर जो है ये आपका भगवान शिव को समर्पित है, मंडी में है। अगला देखते हैं, Himachal Pradesh institute of public administration is located at which place in HP. तो गाइज ये है आपका फेयरलॉन्स में, शिमला में एक जगह है फेयरलॉन्स, वहाँ पे ये जो है वो जगह लोकेटेड है। इसके अलावा जोगिंदर नगर में आपका आरटीआई है, रेवेन्यू ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, जहाँ पे आपके जो है पटवारी वगैरह की ट्रेनिंग होती है, पूरे all of all over the Himachal से यहाँ पे ट्रेनिंग होती है। मशोबरा में आपका जो है एक बहुत फेमस जगह है, कौन सी प्लेस है मशोबरा में? मशोबरा में आपका प्रेसिडेंट हाउस है, राष्ट्रपति हाउस, उसका नाम है the president the presidential retreat, the presidential retreat है। और आपको पता है ऑल पूरे इंडिया में जो है सिर्फ दो जगह आपके प्रेसिडेंट हाउसेज हैं, एक आपका सिकंदराबाद में है, दूसरा आपका शिमला के मशोबरा में है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, द प्रेसिडेंशियल हाउस जो है इसका नाम है। और धर्मशाला में आपका जो है आपको पता है कि इसको जो है वो आपकी विंटर कैपिटल, ये एचपी की विंटर कैपिटल, कैपिटल कहलाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which viceroy which viceroy inaugurated the Central Council Chamber Shimla in 1925 AD? Question दो बनते हैं यहाँ से, मैं बताऊंगा। किस वाइसराय ने 1925 ईस्वी में शिमला में सेंट्रल काउंसिल काउंसिल चैम्बर का उद्घाटन किया? तो गाइज ये किया था आपके लॉर्ड रीडिंग ने। अब क्वेश्चन उठता है, क्वेश्चन एक और बनता है कि ये क्वेश्चन ये आ, आ सकता है कि सेंट्रल काउंसिल चैम्बर, चैम्बर जो शिमला का था उसका उद्घाटन कब हुआ? तो वो 1950 एडी में। ये क्वेश्चन भी याद रखिए यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Jhugga movement 1883 AD took place in. Jhugga जो आपका आंदोलन था वो हुआ था आपका बिलासपुर में, डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में हुआ था। और किसके शासनकाल में हुआ था? राजा अमरचंद के शासनकाल में हुआ था। और ये हुआ था आपका बेगार प्रथा के विरुद्ध जो है वो आपका ये झुग्गा आंदोलन हुआ था।
अगला देखते हैं, Bhabha hydro electric project built on which river of HP. तो जो आपका भाभा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो है आपका सतलुज नदी के ऊपर, ठीक है। सतलुज नदी के ऊपर जो है वो आपका भाभा, तो देखिए गाइस आपका जो है वो भाभा जो है सतलुज के ऊपर बना हुआ है। इसके अलावा सतलुज के ऊपर आपका एक कोल डैम है, सत, सॉरी सतलुज के ऊपर आपका एक कोल डैम प्रोजेक्ट है जो डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में है और ये रशिया की सहायता से बिल्ट हो रहा है, रूस की सहायता से बिल्ट हो रहा है। इस क्वेश्चन को ध्यान में रखिए, क्वेश्चन जो है वो बार बार पूछा जाता है कि एचपी में कौन सा प्रोजेक्ट जो है वो रूस की सहायता से जो है वो एस्टेब्लिश किया जा रहा है, तो वो है आपका कोल डैम। देखते हैं ब्यास के ऊपर आपके कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं मेन, लिख लीजिए, आपसे बार बार पूछे जाएंगे। एक आपका धौला सिद्ध है जो डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में है, पोंग है, पोंग डैम जिसको महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप सागर के नाम से भी जाना जाता है, ये है आपका कहाँ पे, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। लारजी डैम है, सैंज है, शानन प्रोजेक्ट है और उहल है। दोबारा सुनिए, धौला सिद्ध, सैंज, सॉरी धौला सिद्ध, पोंग, लारजी, सैंज, शानन और उहल। अब बात करते हैं यमुना की, तो यमुना में क्या है, यमुना के ऊपर जो है वो आपका रेणुका प्रोजेक्ट है। उसके अलावा रावी के ऊपर आपके जो है चमीरा प्रोजेक्ट जितने लगे हैं वो आपके रावी के ऊपर हैं चंबा में। आगे देखते हैं, Himalayan polyandry book is written by, guys books आपसे पूछी जाएंगी तो ये आपकी लिखी है हिमालयन पोलिएंड्री, जो आपकी हिमालयन पोलिएंड्री बुक लिखी है ये लिखी है आपकी डी एन मजूमदार ने, ठीक है। डी एन मजूमदार जो है, option number D, D N Majumdar ने हिमालयन पोलिएंड्री लिखी है। जो आपके डॉक्टर वाई एस परमार हैं, एचपी के पहले सीएम हैं, इन्होंने लिखी है आपकी पोलिएंड्री इन हिमालयाज। देखिए हिमालयन पोलिएंड्री और पोलिएंड्री इन हिमालयाज बहुत डिफरेंस है, कॉमन सा लिख रहा है सुनने में, रट्टा मारने के लिए कॉमन है, लेकिन नहीं। Polyandry in Himalayas Y S Parmar, Himalayan polyandry D N Majumdar ने, इन्होंने पोलिएंड्री इन हिमालयाज लिखी है, पूर्ण राज्यत्व लिखी, पूर्ण राज्यत्व लिखी है, हिमालय में बहुपति प्रथा लिखी है, HP केस फॉर स्टेटहुड लिखी है, HP its shape and state. दोबारा सुनिए, पोलिएंड्री इन हिमालयाज, पूर्ण राज्यत्व, हिमालय में बहुपति प्रथा, Himachal Pradesh case for statehood and Himachal its shape and state. जो आपके देवराज शर्मा हैं, इन्होंने कौन सी लिखी है, देवराज शर्मा ने दो बुक्स लिखी हैं, हिमाचल प्रदेश परिचय और हिमाचल अतीत वर्तमान और भविष्य एक झलक। हिमाचल प्रदेश परिचय नंबर टू, हिमाचल अतीत वर्तमान और भविष्य एक झलक। अगला देखते हैं, Nati is not a folk dance of which district of Himachal Pradesh. तो गाइज ये क्वेश्चन तो आप आंखें बंद करके कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि डिस्ट्रिक्ट ऊना पंजाब के साथ लगता है, तो जो डिस्ट्रिक्ट जो है पंजाब के साथ लगता है वहाँ पे जो है वो नाटी फोक डांस नहीं हो सकता, यहाँ का भांगड़ा हो सकता है। तो कुल्लू, शिमला और सिरमौर इन तीनों डिस्ट्रिक्ट में आपकी नाटी होती है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, who was the first recipient of Parshuram award.
परशुराम अवार्ड का प्रथम प्राप्तकर्ता कौन था? तो गाइज ये मिली था, सॉरी ये मिला था आपका जो परशुराम अवार्ड है वो मिला था आपका सुमन रावत को, ठीक है। Suman Rawat option number A. कब मिला था इनको? इनको मिला था 1987 में, और ये आपके सुंदरनगर से डिस्ट्रिक्ट मंडी से बिलोंग करते हैं और इनको मिला है एथलेटिक्स के लिए। गाइस क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि परशुराम पुरस्कार में क्या-क्या दिया जाता है। परशुराम पुरस्कार में जो आपकी स्टेट गवर्नमेंट है वो आपको एक प्रशस्ति पत्र देती है प्लस 2 लाख रुपीज़, 2 लाख रुपए और प्रशस्ति पत्र जो है वो आपको दिया जाता है। जो आपके अगले देखते हैं कुम, ए, ए, आपके उमा कुमारी जो हैं, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी उमा कुमारी जो है ये इनको उन्नीस सौ सतानवे में मिला था परशुराम पुरस्कार 1997 में, और ये कुल्लू से बिलोंग करती हैं और इनको स्कीइंग के लिए मिला था, ठीक है, स्कीइंग के लिए मिला था। जो आपके राजीव नैयर हैं ये चंबा से बिलोंग करते हैं, इनको उन्नीस सौ सतानवे में परशुराम पुरस्कार मिला था और ये हैं क्रिकेट से, क्रिकेट से बिलोंग करते हैं इसलिए, और इनको जो है उन्नीस सौ सतानवे में आपका परशुराम पुरस्कार जो है वो मिला था। आगे देखते हैं, Which organization has recently launched the facility to file nil GST statement through SMS? किस संस्थान ने हाल ही में एसएमएस के द्वारा नील जीएसटी स्टेटमेंट भरने की सुविधा लॉन्च की है? तो गाइज ये की है आपकी जीएसटीएन ने, ठीक है। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, काफ़ी कुछ टाइम पहले का एक क्वेश्चन बुकलेट है, आप में से किसी एक साथी ने मुझे सेंड किया था। तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी जीएसटीएन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। Which airport is the first to launch e-boarding facility recently for international passengers? किस वायुपत्तन ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए सर्वप्रथम ई बोर्डिंग सुविधा लॉन्च की? तो गाइस जो आपका हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट था उसने सबसे पहले ई बोर्डिंग फैसिलिटी जो है वो आपकी लॉन्च की थी कोविड में, ठीक है। तो कोविड के लिहाज से क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, When is the UN treaty to ban nuclear weapons expected to come in force? नाभिकीय हथियार प्रतिबंध की संयुक्त राष्ट्र संधि कब अमल में आने की संभावना है? तो गाइज ये इसका टारगेट था जनवरी 2021 का। अगला देखते हैं, the European Union has fixed a target for net zero carbon emission by which year? तो जो आपकी यूरोपियन यूनियन है उसने टारगेट रखा है कि 2050 तक, ऑप्शन नंबर सी हम क्या करेंगे, मतलब उन्होंने टारगेट रखा है कि शून्य कार्बन विकिरण, जीरो कार्बन एमिशन का उन्होंने टारगेट 2050 तक आपका रखा हुआ है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, Which public sector company has been recently granted permission to use drones for inspection activities? सार्वजनिक क्षेत्र की किस कंपनी ने हाल ही में निरीक्षण गतिविधियों के लिए ड्रोन के प्रयोग की अनुमति दी है? तो गाइज ये दी है आपकी NTPC, National Thermal Power Corporation Limited, NTPC जो है इन्होंने ये परमिशन आपको ग्रांट किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, The most important text of Vedic mathematics is, वैदिक गणित का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ आपका कौन सा है? वो है गाइस आपका सुलभ सूत्र। सुलभ सूत्र जो है वो वैदिक गणित का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है। Most important text of Vedic mathematics क्या आएगा आपका? सुलभ सूत्र। तो ठीक है गाइस, आज की वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। जो बाकी आपके क्वेश्चंस बच गए हैं उनको हम कल डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे। अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें और ज-, अ, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जैसे रोज़ बकवास होती है, जो साथी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके सब्सक्रिप्शन से, आपकी लाइकिंग से, शेयर से, अ, मोटिवेशन मिलता है, जो और अच्छी वीडियोस बनाने के लिए जो है, अ, मोटिवेटेड होते हैं। तो वीडियोस के साथ अपना प्यार बनाए रखें और कल जो है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन जो है वो ये रहने वाला है, तो उस सेशन को मिस मत कीजिए। Thank you, have a nice time.